तो वोई यू गाइस तो भाई कल के वीडियो में हमने देखा था कि किसके गुलूवल का स्किन कैसा है लेकिन गाइस आज किस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि किसके पास कैसा इमोट है और हाँ गाइस इमोट फाइट में जो भी हारेगा न मैं उसको मारूंगा नहीं बल और दूसरी तरह यहां देखो कितने तगड़े पुरोप लेर यहां देखो गोल्डेन सीजन वन और इनमें से एक भी बैजवाला बन्दा भी है तो चलो भाई बिना किसी देरी के वीडियो को करते हैं स्टार्ट और इधर से ये गोल्डेन सीजन वन आ जाओ और एडम की टीम से कौन आएगा भाई गोल्डेन सीजन वन से पंगा किसे लेना है अपे तीरी ये एडम तो निकल गया भाई बड़ा खतरनाक जिगर वाला एडम है ये तो आखिर इस एडम को गोल्डेन सीजन वन से डर लगता भी है कि नहीं आचा ठीक है अभी पता चलेगा एडम को गोल्डेन सीजन वन से पंगा लेने का नतीजा चलो गोल्डेन सीजन वन पहले तुम अपना एक इमोट दिखाओ और भाई यह क्या दिखा रहा है तो गज़ा भाई मेरे को लगा कि गोल्डेन सीजन वन थोड़ा तगड़ा इमोट दिखाएगा लेकिन छोड़ो यार बेगार है भाई या मैं तो तूड़ या तो चलो अब इस नूब एडम का मेक्स इमोट कहां से आ गया जलगा है हमारा चलो गाईस अब दूसरा इमोट देखते हैं गोल्डेन सीजन वन इस बार थोड़ा खतर नाक इमोट दिखाना जिसे देखके यह एडम डर जाए ठीक है तो चलो दिखाओ अब यह तो लौल इमोट दिखा र भाई यहाँ देखो 100 लेबल वाला इमोट उरे बाबो अब तेरी ये नूब एडम तो 100 लेबल का है भाई एक बार फिर से यहाँ देखो भाई साब क्या आई खतरनाक इमोट लग रहा है इक है समुराइबंडल अब तुम अगला इमोट दिखाओ अब दुनिया के सबसे गरीब आदमी यह है क्या तबीज देख रहा हूं कौन सा ही मोट देखते हैं यहां अपैं दम्स चलो बाई आज जाओ और दो हीपोफ बंडलन चलो भी यह हिपप बंडल को देखके डर लग रहा है इसके पास तो पक्का तगड़ा तगड़ा इमोट होगा यहाँ देखो ओबे तेरी उड़ पीकर का मैक्स इमोट अरे एडम भाई कहीं इसका इमोट देखके बैक मत तल ले न चलो तुम भी दिखाओ अपना इमोट ओबे तेरी इसक एडम का खेल खतमा भाई एडम तुमारे पास क्या है अब भूत नहीं के यहाँ देखो भाई एक सेमेट का मैक्स इमोट इसलिए भाई एडम की हुलिया देखके उसकी अवकात का अंदाजा नहीं लगाने का चलो अब तुम दोनों भी उधर चले जाओ चलो बाई अब एडम भाई एसा क्या करने वाले हो चलो भाई अब ऐडम का इमोट देखते हैं और यहाँ अब तेरी एडम ने भी एक के का मैक्स इमोट दिखा दिया तो आप टो इसा क्या दिखाने वाले हो अपे तेरी यहाँ देखो भाई एडम के पास भी M10 का मैक्स इमोट है और अपे यह पीछे यह एडम क्या कर रहा रहे रहा है रुक जाओ अपे भाई तेरी निकल गजा बाद हुए चलो भाई तुम दोनों भी उधर चले जाओ और गाइस अब एक एडम ब इमोट है यहाँ अपे भाई इसके पास भी उतना खास इमोट नहीं है चलो भाई प्रो प्लेयर दूसरा इमोट दिखाने लग गया भाई लडाई करने आये हो क्या चलो एडम अब तुम दूसरा इमोट दिखाओ और और भाई बहुत बढ़िया चलो अब एक काम करो तुम कहीं भी जाके छिप जाएंगे और मैं इनको ढूंडूंगा और जो भी मेरे को दिख्याना उसको वहीं के वहीं मार दूंगा इसलिए सभी लोग अच्छे से छिपना ताकि मैं ढूंड न पाऊं और गाईस यहाँ देखो भाई एक हंड्रेड लेबल वाला बंदा भी है औ हाँ तो जाओ भाई सभी लोगों को अच्छे से छिपने दो तब तक मेरी आप से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है यही कि जिस चैनल पे आप मेरा ये वीडियो देख रहे हो ना ये मेरा दूसरा चैनल है और गाईस इस चैनल में बहुत ही जल्द हंड्रेड के दिख रहा होगा उस पर क्लिक करके जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो हाथ तो गाइस उन सभी लोगों के चिपने का समय होता है समाप्त अब हम उन सभी लोगों को ढूंडेंगे चला भाई कौन कहा चिप गया रुको एक बार देख लेते पक्का कोई ना कोई यहां अच्छे देख लेते हैं अब तेरी रह यार सच में कोई नी है अब भाई आखिर सभी के सभी गये कहां अब यहां देखो पोर्टल लगा हुआ है अच्छा तो इसका मतलब सभी बंदे नीचे चले गए अब तू गया मेटा अभी आता हूं नीचे फिर बताता हूं सबको अब एक मिलेट यहां अब यह कौन है इसको और कोई जगा नहीं मिला क्या चिपने के लिए अब तू गया मेटा अभी बताता है इसको चाल निकल नूबड़े हां भाई रुको इसको पूरा खतम कर देते हैं पहले आप तो भाई पहले बंदे को डोंड के मार दिया मैंने अब नीचे चलते हैं और भाई चलो देखते हैं दूसरा बंदा कौन और कहां मिलता है उपर तो कहीं भी छिपने लायक जगह नहीं है तो यहां पर कोई नहीं होगा चलो नीचे चलते हैं और भाई देखते हैं इधर कोई है क्या अब भाई इधर नहीं तो फिर किधर गए अच्छा रुको नीचे उतरते अबे यहां देखो अरे भाई ये तो बहुत खतरनाक जगा पे छिपा हुआ है लेकिन मैंने इसको ढूंड लिया तो चलो भाई इसके सामने जाते हैं उसके बाद देखते हैं हाँ भाई किसकी आदम खोए हो चल निकल लो बड़े चलो अब इसको फटा फट लपेड देते हैं चल निकल हाँ भाई खतम हो गया हाँ तो गाइस दूसरे बंदे को भी मैंने ढूंड लिया चलो अब तीसरे बंदे ढूंडते हैं भाई इस लकडी के पीछे है क्या कोई रुको अभी देखता हूँ यहां कोई नहीं अब भाई में डिप्रेशन में नहीं बलकि डिस्परेशन में चला जाओंगा अच्छा रुको इधर तो पक्का कोई ना कोई होगा यहां देखो अभे गुलूवन लगा के कोई उपर गया है क्या इस सब क्या देखना पड़ रहा है रुको अभे यहां पर कौन है रुको भाई पहले देख लेते तेरी तो अभे 100 टेबल वाला बंदा अभे भाई आखिरकार मेरे को यह 100 लेबल वाला बंदा मिल गया अब तू तु गया तेरी अकात मैं दिखाता हूं तुझे अभे बताता है इसकी तो चल निकल लूबड़े अभे तेरी डाौन कर दिया रुको भाई इसको क्या लगता है कि मैं इसको नहीं ढूण पाऊंगा 입니다 windows यहाँ देखो अभे भाई यहाँ पाइचँ इसका नगार दिया चलू गाइश में में बंधे को तो मार दिया मैंने लेकिन अभी वह Golden सीजन वन वाला बचा हुआ है साइध उपर गया अच्छा रुको अभी उपर जाग देखता हूं अब यहां कौन है और भाई यह तो गोल्डेन सीजन वन वाला बंदा लग रहा है अच्छा रुको भाई यहां पे छिपेगा भाई तेरे को क्या लगा थक मैं तुमको नहीं पाऊंगा तेरी तो अभी बताता है इसको अब तू गया बेटा तेरी तो चल निकल लूबड़े अब इसको डाउन तो कर दिया अब फटा फट इसको खतम कर देते चल निकल मजा आया और यहां पर उपर पका कोई न कोई होगा अपै यहां तो कोई नी है आच्छा इधर गुलूवल तो लगा हुआ था भाई पतानी बंदा का अब यहां देखो उपर कोई तो है एब आइब मैंने देख लिया निकल निकल बाहर निकल जल्दी फटा फट पट केजे केजे लोग रहते हैं यार अरे भाई कर क्या रहा है बाहर निकल जा मैंने देख लिया अब भाई शर्ख चलो अब नीचे जाके किसी और को भी ढूंडते हैं वा की के बचे हुए बंदे पता नहीं किस बिल में छिप गए अच्छर को एक जगह है भाई पक्का वहाँ पे कोई ना कोई तो जरूर छिपा होगा भाई इस कंटेनर के पीछे अपै यहां तो कोई नहीं है अरे यार किधर चले गए अपै यहां देखो गुलूवल लगा हुआ है अच्छा रुको भाई इधर पक्का कोई बंदा छिपा हुआ है रुको पहले इस घर में देख लेते हैं अरे बाई इधर का महोल तो एकदम सांद लग रहा है इस छोटे वाले घर में कोई ना कोई तो कोई नहीं है कजब लिए चलो फिर यहां बंदा जा जाते हैं और भाई और चिपने लायक जगा तो कहीं है ही नई इधर हो सकता है कोई बाई इधर कोई है पता निक कहां चले गए ये लोग मेरे को तु समझ में नी आ रहा भाई और कहां पे छिप सकते हैं अच्छा रुको यहां पे पीछे कोई है अपे भाई अब तु गया देख तेरी ओकात मैं दिखाता हूं तुझे और बाकी के दो बंदे बचे हुए भाई जो की कहां चिपे हुए है पता नहीं साले को भम से उड़ा दूगा एक बार हाथ में आ जाए तो अरे भाई कहां चले गए देखो अब तो जौन भी आ चुका है अब यार गाइस क्या मैं बाकी के बचे हुए बंदे को ढूंड अब तो गाइस और एक बंदा बचा हुआ है और यहां देखो मेरा एचपी कितना कम हो गया अब भाई क्या मैं उसको ढूंड पाऊंगा मुस्किल लग रहा भाई क्योंकि मैंने लगभग सारे जगत देख लिया भाई पता नहीं कहां चिप गया वो बंदा देखो तो सही म यह तो उपर आके बैठा हुआ है तब ही तो इतना ढूंडने के बाद नहीं मिला तो गाइस यह एडम जीत गया भाई हाथ तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर लेना तो चलो भाई आज के लिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए पा आप आपई